exercise 1.2 question 1 which one is greater question a 3 by 5 comma 2 by 7 इसमें जो 3 by 5 है यह 3 by 5 यहां लिखेंगे उसके बाद 2 by 7 को यहां लिखेंगे यह 3 by 5 में जो 5 है इस denominator को इधर इस fraction का जो numerator और denominator तुनों में multiply करेंगे और इसमें जो denominator है यह denominator जो पर का जो fraction है rational number है 3 by 5 उसके साथ multiply करेंगे यह 7 यहां multiply हो रहा है और इसकी बाद इसका denominator है यहां multiply हो रहा है इन दोनों का multiply करने के बाद value आया 21 by 35 एगें इसका multiply होने के बाद आया 10 by 35 सो अभी इसका denominator सेम है इसलिए इसका numerator बढ़ा होगा वह ही greater होगा therefore 3 by 5 is greater than 2 by 7 इन दा सेम वे इस fraction को भी हम इधर इसे लिखेंगे लिखने के बाद इसका denominator है denominator नीचे में multiply होगा और नीचे का denominator है यह उपर में multiply होगा इसको multiply करने के बाद यह value आया और इसको multiply करने के बाद यह value आया अभी दुनों का denominator सेम हो गया जब denominator सेम हो जाएगा तो जिसका भी numerator बढ़ा होगा वही greater होगा तो इसमें यह greater है इसलिए greater हो गया अगर इसको हम ऐसे भी बोल सकते थे कि यह greater है यह smaller है क्योंकि इसमें minus है इसमें plus है वाला rational number always greater होगा तो इससी लिए हम इसको देखकर भी बोल सकते थे कि यह greater होगा यह smaller होगा लेकिन हम इसी process को follow करेंगे अगर two marks होगा तो question में तो एसे करना चाहिए अगर one marks होगा तो हम direct ऐसे लिख सकते थे बाहर करके ऐसे लिख सकते थे लेकिन अगर two marks आया question की according तो यहां ऐसे लिखना परेगा question c में वही process हम करेंगे जो पहले वाले का जो denominator है वो दुसरी वाली की numerator और denominator में multiply होगा अर यह दुसरा fraction है उसका denominator होगा वो denominator पहले वाला के numerator और denominator लोनों में multiply करेंगे उसके बाद इसको multiply करेंगे यह विल्वाएगा इसको multiply करेंगे यह विल्वाएगा यह सामझ मसोल्ट करने के लिए हमको सिफ इय सोचना चाहिए कि हमको Sब ही denominator sum करना चाहिए यह denominator यह denominator यहाँ सेम जब होगा तभी हमको पता चलेगा कि कौनचा बढ़ा है कौनचा चोटा है इसलिए हमने इसका denominator इधर मल्टिप्लाई किया numerator और denominator के साथ और इसका numerator इसका जो denominator है यह 9 9 को हम इधर दोनों में मल्टिप्लाई कर दिया उसके बाद value को multiplication की बाद यह value आ गया तो numerator अभी अलग-अलग हो गया और denominator सेम हो गया अभी अगर हम इन दोनों fraction में देखे, compare करे तो minus 44 is greater than minus 45 so यह fraction बढ़ा हो गया और यह चोटा हो गया so minus 4 by 9 is greater than minus 5 by 11 इस question में हम ऐसे लिखेंगे पहले इस fraction को लिखेंगे उसके बाद 2 by 3 fraction को लिखेंगे उसके बाद यह 1 by 9 हुआ और यह 2 by 3 हुआ इसका जो denominator है इस में denominator ठी है इसकी इसाल multiply करेंगे पर का fraction का denominator 9 इसको यहां multiply करेंगे multiply करने का बाद इधर विलुआएगा 3 इधर आएगा 27 इधर आएगा 2 9 जा 18 और इधर आएगा 3 9 जा 27 यह बड़ा है च्छोटा है क्योंकि इसका जो denominator है denominator शेम होगया भी numerator यहां बड़ा इथाई दे रहा है तो इसलिए 2 by 3 is greater than 1 by 9 in the same way इस question में 6 by 13 को ऐसे लिखेंगे उसकी बाद minus 7 by 11 को लिखेंगे इसमें एक positive sign का है जो 6 by 13 है एक negative sign का है minus 7 by 11 यह वाला टाम greater होगा फिर भी हमको कैसे greater है इसको दिखाना चाहिए इसलिए हम इसे लिखेंगे 6 by 13 equal to फिर से लिखेंगे 6 by 13 into into again minus 7 by 11 into इहां multiply लिखेंगे और यह 11 जो है निचे वाला जो fraction है इसका जो denominator है इधर multiply करेंगे और पर का 13 new denominator है इधर multiply करेंगे अभी 6 into 11 equal to 66 into 11 equal to 143 again 7 into 13 equal to minus 91 and 11 into 13 equal to 140t therefore 66 by 143 है यह ताम गेटर है और यह 91 by 143 यह smaller है इसलिए इंसर्ट लेस देन और गेटर देन इन दा बॉक्सेस तो यह one mark का होगा question पर question में one mark ही आएगा उसके उससे जादा नहीं आएगा इसलिए इसको हम बहुत easy तरीके से करेंगे तो पहला question हा 6 by 7 3 by 8 शीफ हम इस 6 के साथ 8 multiply करेंगे और यह 3 के साथ 7 multiply करेंगे तो तो भेलो आएगा 48 and 3 के साथ 7 multiply करेंगे तो 21 आएगा तो यह greater हो गया इसलिए यह smaller हो गया तो यह वाला part greater हो गया इसी तरीके से करेंगे क्योंकि इसका question में mark shift 1 ही आएगा 19,7 by 13 so यह 13 इसकी साथ multiply होगा और यह 19 इसकी साथ multiply होगा so 13 इसकी साथ multiply होने के बाद वेलो आएगा 26 और इसकी साथ 7 into 19 equal to 130 थी therefore this fraction is greater so इसमें यह sign आएगा next 4 by 9,5 by 6 so यह 6 इसकी साथ multiply होगा यह 9 इसकी साथ multiply होगा so 4,6 इसकी साथ 24 5,9 जा 45 so यह term greater होगा again 7 by 8,1 by 9 so यह 9 इसकी साथ multiply होगा यह 8 इहाँ multiply होगा so यहाँ वेलो आएगा 60 थी यहाँ आएगा 8 so यह greater होगा so इसका अंचार होगा ऐसे है 15,11 by 12 so 12 के साथ 12 multiply करने से वेलो आएगा 144 again यह 11 के साथ 19 multiply करेंगे तो इसका वेलो आएगा 209 so यह 209 वाला part greater होगे यह इसका sign आएगा A so E का अंचार होगा ऐसे question F 4 by 15 4 by 15 and 7 by 13 so 4 के साथ 13 multiply करेंगे यह 13 और 7 के साथ 15 multiply करेंगे 7 के साथ 15 multiply करने से वेलो आएगा 105 therefore 105 is greater than 52 so sign होगा यह so E होगा अंचार question Z 4 by 5 2 by 3 so E 3 के साथ 5 के साथ so 12 हाएगा इधर इधर आएगा 10 so E part greater होगे यह से होगा अंचार again 1 by 7 is H so 2 by 9 इसके साथ 9 के साथ 9 आएगा और 7 के साथ 2 multiply करने से 14 आएगा so E part greater होगे E होगा अंसार question 3 by 5 आए and 4 by 11 3 के साथ 11 multiply करने से 33 आएगा 4 के साथ 5 multiply करने से 20 आएगा so E part greater होगे so E होगा अंसार जैगा question होगा answer होगा 4 12 by 13 so 3 की साथ 13 multiply करेंगे तो 39 आएगा और 4 की साथ 12 multiply करेंगे तो 14 होगा तो यह होगा इसका answer यहाज़ा fraction है यह mixed fraction में है तो इसको हम improper fraction में convert करेंगे 4 वाल जाब 4 plus 3 equal to 7 by 4 again 11 into 1 equal to 11 plus 2 equal to 13 by 11 therefore 7 into 11 7 into 11 equal to 77 again 13 into 4 equal to 52 तो यह fraction गेटर होगा तो इसका answer होगा यह इस fraction को हम improper fraction में convert करेंगे 2 4 जा 8, 8 plus 3 equal to 11 by 4 again 25 is 10 so 14 by 5 इस 5 को इसर माल्टीप्ला होगा गे और इस 4 को इसर माल्टीप्ला होगा तो 5 into 11 equal to 55 and 14 into 5 equal to 56 therefore इस fraction is greater so यह होगा question 3, say whether true or false question A, 4 by 9 is greater than 2 by 3 so, इसको हम solution देख लेते हैं 4 by 9 and 2 by 3 so, इस 3 को इसके साद मल्टिप्लाइ करेंगे इस 9 को इसके साद मल्टिप्लाइ करेंगे तो इसका value आए 18 और इसका value आए 12 तो ये greater नहीं हुआ अगर ये greater होता, तो ये statement करें हो question में है, 4 by 9 is greater so, ये part तो greater नहीं है इसलिए statement false है क्योंकि greater part ये है so, ये answer होगा false 2 by 3 is lizard in 1 whole 5 by 7 so, ये part smaller होना चाहिए तो देख लेते हैं, एक बार 1 whole 2 by 3 so, इसको अगर हम convert करेंगे तो 5 by 3 होगा again, इसको हम देखेंगे तो 1 whole 5 by 7 so, 7 by 7 plus 5 equal to 12 by 7 so, इसके साथ अगर हम इसको multiply करें तो 12 के साथ अगर 3 को multiply करें तो इसमें value आएगा 35 और इसमें value आएगा 36 so, ये part smaller है ये part smaller होगा तो ये laser होगा तो इसलिए statement true होगा इस question में हम 7 को ऐसे लेख सकते हैं तो इसके बाद ये fraction आएगा 50 by 7 so, इस 7 के साथ इसका multiply करेंगे और ये 50 के साथ ये 1 multiply करेंगे तो ये हाँ 50 आएगा ये हाँ 49 तो इसमें ये smaller होगा ये greater होगा तो इसमें question में क्या लिखा है 7 is less than 50 by 7 question में लिखा है 7 is less than 50 by 7 so, ये statement correct है क्योंकि 7 into 7 equal करके हमको value मिला 49 so, ये part smaller है smaller so, statement is true question D 6 whole 1 by 3 is greater than 6 whole 2 by 5 so, इसको देख लिखे है 6 whole 1 by 3 and 6 whole 2 by 5 so, इसको अभी हम improper fraction में convert करेंगे 18 plus 1, 19 by 3 and इसका होगा 30 30 plus 2 equal to 32 by 5 इस 5 को ये हाँ multiply करेंगे तो इन दोनों को multiply करने से value आएगा 95 और इस 3 को इधर multiply करेंगे तो इन दोनों को multiply करने के बाद आएगा value 96 so, ये पाठ greater होगा है मतलब 6 ये पाठ smaller है so, 6 whole 1 by 3 is greater तो इए अगर smaller होगा तो statement correct होगा लेकिन इधर लिखा होगा है कि greater है तो इस statement false है so, इसका answer आएगा false 10 then 13 by 7 so, भी 7 को ये हाँ multiply करेंगे और इस 3 को इधर multiply करेंगे तो 17 into 7 equal to 119 आएगा अंसर और 13 into 3 equal to अंसर आएगा 49 तो यह बाद greater हो गया है, question में लिखा हुआ है कि यह बाद smaller है, यह बाद smaller है इनसे तो यह बड़ा हो गया है, से लिए statement क्या होगा? false